आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ गिवन है, Profit गिवन है, Private Final Consumption Expenditure गिवन है Net Domestic Capital Formation भी गिवन है Consumption of Fixed Capital गिवन है, Rent गिवन है, Interest गिवन है Mixed Income of Self-Employed गिवन है, Net Export गिवन है And Government Final Consumption Expenditure गिवन है So, जो हमारी पहली value हो देखते हैं किसमे आईगी से पहले हम टीबल बनाया है इस साइड, Left Side हम क्या करेंगे, Income Method हम Solve करेंगे Income Method से value निकालेंगे, ठीक है और Right Side में, हम expenditure method से निकालेंगे ठीक है, expenditure method से value आएगी Income Method से जो हमारी value आएगी, वो क्या होगी हमारी And DP at factor cost And expenditure method से जो हमारी value आएगी, वो आएगी GDP at market price ठीक है, तो पर देखते हैं, उपर कि पहली value किस में आने वाली है So, compensation of employees Compensation of employees जो हमारी income method में होगा ठीक है, सो हम income method में डाल देते हैं, 1200 उसके बाद next देखते हैं, क्या हमारा Net factor income abroad तो भी use नहीं करेंगे, net entire tax भी use नहीं करेंगे Profit, Profit जो हमारा किस में add होगा, वो भी हमारा income method में use होगा So, यहां पर हम कर देंगे, pluses में, profit 800 Then, आगे क्या information है पास आगे है, private file consumption expenditure 2000 वो हमारा किस में आएगा, expenditure method में 2000 ठीक है, उसके बाद आगे देखते हैं, क्या हमारा पास फिर है net domestic capital formation, वो कितना है हमारा, वो है 770 ठीक है, so 770 हम इसमें add कर देंगे, 770 ठीक है, आगे देखते हैं क्या हमारा, इसके बाद है consumption of fixed capital Consumption of fixed capital को क्या करना है हमें यहां पर, यहां पर हमारा पास net दिया हुआ है net domestic capital formation दिया हुआ है, so हम क्या करेंगे, इसमें 130 add कर देंगे, ताकि यह gross हो जाए, so 130 हो जाएगा इसके बाद आगे और क्या करना है, यह देखते है, इसके बाद आगे हम पस rent है, 400 यह भी हमारे किसमें जाएगा, income method में जाएगा, interest भी है, 620 यह भी जाएगा income method में, so हम क्या करेंगे, यहाँ पर add करेंगे, 400, फिर add करेंगे, 620, ठीके, आगे देखते हैं क्या information इसके बाद, आगे है, mixed income of self-employed 700, यह भी हमारे income method में आएगा, ठीके, 700, ओके, आप देखते हैं क्या information है, आगे है net export minus 30, यह हमारे expenditure method में आएगा, so यहाँ minus 30 कर देंगे, उसके बाद next देखते है, government final consumption expenditure, यह भी हमारे GDP at market price method में आएगा, क्या है यह हमारा 1100, 1100, ठीके, अब इसको solve करते हैं, जो हमारा यहाँ पर NDP at factor cost है, वो कितना आएगा, हमारा 3720, ठीके, यह हमारा क्या आगया, NDP at factor cost आगया, और यह किस में है, करोर में है, ठीके, so हमारा NDP at factor cost निकल गया, और GDP at market price की value कितनी आ जाएगी हम हमारी 3970, ठीक है, अब यहाँ से नेक्टर, नेशनल इंकम निकालते हैं, ठीक है, हमने क्या निकाला अभी हमने, हमने निकाला है, NDP at factor cost, और हमें निकालना क्या है, NNP at factor cost, ठीक है, so changes सिफ domestic से नेशनल में जाने में है, एड कर देंगे, net factor income from abroad, बस यह करना है हमें यहाँ बड़ यहाँ पर GDP, expenditure method में, GDP at market price है, और हमें निकालना क्या है, NNP at factor cost, so gross से नेट पर जाने के लिए क्या करना होगा, हमें इसमें, depreciation minus करना होगा, domestic से नेशनल पर जाने के लिए हमें क्या करना होगा, इसमें, net factor income from abroad, जो है वो add करना होगा, and market price से हमें कहां जाना है, factor cost प value put करते हैं, क्या है हमारी यहाँ पर, हम क्या करेंगे, formula बनाएंगे, NNP at factor cost, equal to, NDP at factor cost, plus net factor income from abroad, and value put कर देंगे, same चीज यहाँ भी करते है, NNP at factor cost, equal to, GDP at market price, minus depreciation, plus net factor income from abroad, minus NIT, value put करते हैं, हम सबकी, जो given value है, आप यहाँ पर आड़ करेंगे, वहीं, same, same, और जो solve किया, वो value भी हमारी यूज होगी, पहली, NDP at factor cost में, जो पहली value होगी, 3720, and इसमें, net factor income from abroad कर देंगे, minus में हो, ठीक है, 20, वो value put कर देंगे, हम minus 20 आ जाएगे, हमारी यहाँ पर, क्या आएगी, minus 20, चेक करते हैं, minus 20 ही है, ठीक है, चेक करते हैं, यहाँ पर हम, कहा है, net factor income from above, minus 20 है, अब हम, यहाँ पर निकालते है, expenditure method में, GDP at market price कितना है, हमारा, 3970, ठीक है, उसको डेपिशेशन हम 130 लेंगे, and minus में हमारा क्या जाएगा, net factor income from abroad, so plus minus minus होता है, so minus 20, and हमारा NIT 120 है, ठीक है, अ तब इसको solver case, जो इसकी value आजाएगी, यहाँ पर हमारी expenditure method में, वो कितनी आएगी, रुपीश 300, 3700 करो, यह हमारा किस side आगया, expenditure side आगया, और क्या आया, national income, जिसको हम NNP at factor cost भी बोलते है, इस side देखते हैं, क्या आता है, NNP at factor cost, इसको भी solve करके, इसकी value 3700 आजाएगी, करोर में, ठीक है, तो दोनों ही formula से हमारी जो value आई है, वो same ही आई है, ठीक है?